इंगलास देखिए exercise 13.8 का last question एक बच गया था बाकी कोई कुछ भेजा नहीं इसका मतलब बन गया होगा है ना जो जो हमको लगा हम बता दिये अब optional में भी कुछ question है उसको discuss कर देंगा पहले देखिए 10 समझ लेजिए एक question में को रहा है कि capsule इसका diameter दिया हुए 3.5 mm mm तो radius आधा हो जाएगा इसका पॉइंट हटा के 10 कर लिएगा ठीक रहेगा पांच radius 7 by 4 mm हो गया अब question में देके पढ़िए आप से पुछा यहां एंसर आप से पुछा गया इन क्यूबिक मीटर देखिए ब्रैकेंट में लिखा हुआ क्यूबिक मीलीमीटर में रेडियस मीलीमीटर में है तब इसको cm में चेंज करने का कोई जरूरत नहीं है रेडियस मिली मीटर में है एंसर पुछा गया है क्यूबिक मिली मीटर में तो यूनिट चेंज करने का कोई जरूरत है नहीं है भॉलूम लगा है इस्पेडिकल दिया हुआ है से तो एस्पेर का फोर भाई थ्री पाई अर्कुट तो फोर भाई थ्री पाई का वैलू 22 बाई 7 हुआ है आर्ट कुट देखिए रेडियस 7 और भाई4 मिली मीटर है यहां 7 बाई 4 मिली मीटर है इसका होल क्यूब ब्राइकर शक बुकर लिए इसके बाद इसको सॉल्ब कर लिजिए थैंसर आप्से क्यूबिक मीटर में चला आएगा ए इसको भी सुल्भ कर लिजिए गहां धेयर धाटाटीन पॉइंट नाई में और पिन कोईस्ट तो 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 पर हम्साइए आप लूग्साट अवागई तो पहला वी सम्झाएं कि यहां समझाते रहा जाएंगे बोलते रहा जाएंगे कि इतना कम हम कि इस तरह का बना हुआ उसको चलता है तो बैंच पर रख क्या समझाते हैं तो बच्चा को बढ़ियां से तुरंट समझ में चलाता है तुआ अभी हम समझाएंगे तुम ही समझ में रहे तो लोग बना लेगा आपने से उच्छल्य ठीक है बढ़िया अच्छी बैप लेकि कि उसको अगर हम अभी समझाएंगे या ना तू नहीं समझ माएगा लकड़ी का एक बना हुआ है यहां उपर होस्टल में उसके बच्चा का जुता रखने के लिए अगर उसको हम दिखाएंगे न क्लास में तो बढ़िया से समझ माएगा तो फर्स्ट क्वेस्टन को छोड़ अब देखिए अब दिखाते हैं अब देखिए अभी दिखाए ना वह बना हुआ उडएन तो उसको क्लास में तो बेंच पर रखना विजुलाइज कराएंगे ना तो समझ माएगा इसे यहां पर रखना भी उसकी लहना तो उसको वंड किजिया समझा देगा बाद में पॉस्चन देखिए ऐसा ऐसा एट को बना हुआ है पॉस्चन फाहिले सेकंड ध्यान से पढ़िया उप्शनल का एक्सरसाइज का यह डिजाइन बना हुआ है ना सिलेंट्रिकल है उसके ऊपर स्परिकल है ऐसा ऐसा टोटल आट को लिखा हुआ एक चीज़ ध्यान देज़ यह स्फेर ना सिलेंट्रिकल पोर्शन है इसका रडियस वान प्वांट ऐससे डिनोट किया है और इसका जो हाइट दिया हुआ हुआ हुँ 7 C prayer दिया हुआ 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 कुछ ना उसको सील्वर से पेंट करना है और जो सिलेंड्री проблем प्रषण यह इसको प्लैक कलर से पेंट करना है इसको alas kar parma है कॉश्ट दिया हुआ कि पहले आप लोगह इसका सर्चे शेरिया निकालते हैं द्यान से लेकिन समय Ihr इसको पेंट करना है तो पेंट आप किजिए गाप तो तो अध्यान से समझें इतना इधर इधर यह सब पेंट की हैं इसको इधर सभी ऐसे पेंट की है अना इतना दूर नहीं होगा देयास समझें चुकि नीचे से जो पिलड होगा तो एस अफ़ील और रहले मतलब जितना दूर इसका यह सर्फेश एडिया होगा उतना तो पेंट नहीं होगा चुकि यह तो सट गया को बहुंज आपको क्या करना है द्यान से समझें लिखते रहे बा ऐसे लिख देजएगा area to be colored silver जितना हमको silver color कर रहे हैं उसका area क्या होगा तो this hair का surface area ध्यान से समझेगा बात को this hair का surface area चुकि this hair को ही silver color से रंग ना है तो this hair का surface area तो जब आप इस hair का surface area ले लिए तो तो समुचा में ले लिए ध्यान समझेगा इस hair का surface area हो गया तब पुड़ा यह आप ले लिए इतना पुड़ा तो पुड़ा को हमको silver तो रहे करना आप इतना दूर नहीं न करना होगा कुछ area नहीं करना होगा चुक उसमें cylinder सटा हुआ तो कितना area नहीं होगा silver से paint ध्यान से समझेगा तो जितना यह सिलेंडर का area हो गया मून का टॉप का यहीं न इसमें जाके ऐसे सट जाएगा तो जितना इसका area होगा यह बला वो silver से नहीं paint होगा बात समझेगा तो यह जो इतना area है इसका area क्या होगा पाई आर स्कुरा ध्यान से समझेगा यह cylinder का top है तो सिलेंडर के radius को हम small area क्या है तो सिलेंडर का यह top हुआ इसका area क्या हो जागा सरकिल का area पाई आर स्कुरा स्मॉल आर स्कुरा तो silver color से कितना paint होगा तो यह द्याल से समझेगा sphere के surface area निकाल लेगे लेकिन हमको तो यतना दूर नहीं न करना है तो यतना दूर माइनस करना होगा तो यह cylinder का top area है cylinder का top area तो पूरे यह sphere के surface area में से यह cylinder का top area है इसको माइनस कर लेगे सिल्वर पेंट नहीं होगा सिल्वर पेंट आपका यहां से यहीं तब होगा इतना दूर तो यह सट गया ना तो सट गया तो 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 रह पेंट होगा तो surface area sphere क्या उसमें सी cylinder के top area घटाना होगा ऐसा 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 स्थेर का हो है आठ वो साइद है question पर लिजेगा इसको पूरा calculate करके आठ से गुना कर देगा यह आपका सिल्वर निकल जाएगा जिसको सिल्वर से पेंट करना है कि समझें ना उसके बाद देखिया अब सिलेंडर जो है उसको ब्लैक से करना है तध्यान से देखिये जैसे यह जमीन पर आए यह सटा हुआ है कहने का मतलब की बलायक इत माड़े इतना ही होगा अना सो पर सो ककी दीवाल नहीं तो सिलता होगा यह तो Superior निख देजिए अर तही तो चारों तरफ से कीजिएगा ना तो सिलेंडर का गया हुआ कि रिचारणकर सरह से बाइड रहा है अचाही काई हो ऐसा ऐसा सिलेंडर हो आठ भोगा ना तो आठ से गुना भी कर दिजेगा लस्ट में एगोका निकाल के आठ से मल्टिप्लाई किजेगा चुके ऐसा ऐसा आठ हो है पोस चन्द्यान से पर लेजिए तो इस निकल दिया पलाइक वाला इसके बाद देखिए आप स्काराँ अजय हों जो सिल्वेर वाला निकला है वो 15 पस्ते हैं 1्वार 1.10 ब्वादे कास्व कर नने में हां एंक वाल्ट चार रूपया हुआ यह तो 5 को 100 सभाब कर दिजिए तो 1.20 रूपया होगा, तो बला एक कलर का खर्च जो है ना, एक स्क्वार सेंटीमीटर का एक बटा बीस रूपया होगा, तो टोटल यहां से ही निकाल लिएगा पुरा, 8 से गुना भी कर दिजिएगा, तो जितना आएगा उसको 1.20 से गुना करन अब एक स्क्वार मीटर का, एक स्क्वार सेंटीमीटर, एक स्क्वार सेंटीमीटर का कोस्ट एक बटा चार रूपया है, तो जितना आएगा उसको 1.20 से गुना कर दिजिएगा, तो रूपया में बदल जाएगा, नहीं तो 25 से गुना कर दिएगा, तो पैसा में ही रहेगा लास्ट में बदल दिजिएगा है ना फिर बलैक वला को निकलना होगा तो इस कोईस्चन में ध्यान से समझ यह बात को काल्कुलेशन आप तो पड़के देखिएगा इसका कल्कुलेशन तुरा से कम्टिकेटड है इसको कर लिए अच्छा कोश्चन है अब अगला वीडियों में तीसरा समझा देंगा अच्छा कोश्चन है पहला यहां समझाएंगे लेक्टर समझ में आएगा नहीं उत्रा बढ़िया सीसी लिए आप बोल रहे हो छोड़ती है ना चलिए ठीक है इसको सुल्व करिएगा